और मैं ये चाहता हूँ कि नर्सिंग अनंद की हक्तिया के साथ ही वो युद्ध शुरू हो जाए लेकिन हर हिंदू को यहाँ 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 दिमाग में और यहाँ दिल में अपने बच्चे और अपनी बेटिया रखनी पड़ेंगी सिवन तुमारे हमारी दोस्ती को कितने दिन हो गए तुमने कोई दूसरी बात सुनी है मेरे मुझे कभी मतलबी नी आप तो नीद में भी मैं आपके साथ जब वहाँ पर सोएते हैं हम बहार गएते हैं आप तो नीद में भी जिहाद जिहाद बोलते हैं मैं तेरे दान पर जीवित हूँ बाई आपसे ने पटेल नसे स्भी लोग से जो भी पएरी बाट सुनते हैं इस समय भारत में जो हमारी सबसे बड़ा खत्रा है ना भारत में खत्रा सबसे बड़ा यह है कि लग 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 चालिस करोड हिंदू का कतल हो जाएगा 40 करोड़ हिंदु का और 50 करोड़ हिंदु जो है कनवार्ट हो जाएंगे इसलाम में और इसलाम की ताकत दुनिया में इतनी बड़ी होगी, इतनी बड़ी होगी कि दुनिया इसके सामने टिक नहीं पाएगी, हमने अगर सनातन को और भारत को नहीं बचाया, और इसका जो उपाय है, वो केवल ये है कि खड़े होका सच बोलना बिल्कुल, नंगा सच दुनिया को बताना, आप लोग ये काम कर सकते हो, मैं जो आज इतना कड़वा हूँ, उसका कारण ये है कि मुझे अच्छी तरह पता है कि इसलाम के जिहादी किसी भी कीमत पर मुझे मार देंगे, मैं अपना काम कर चुका हूँ, जितना मुझे करना था हिमन्त भाई, मैं कर चुका, अ उस दिन से बॉक्सिंग की प्रेक्टिस कर रहा हूँ, उस दिन से बॉक्सिंग की और पहलवानी की प्रेक्टिस कर रहा हूँ, सारे लड़कों को लगा दिया है, सारे लड़के हमारे मंदिर के केवल ये ही कर रहे हैं, कि बॉक्सिंग और पहलवानी, और सारे पैसे डाल द है ठीक है ना हमारा केवल इस टारगेट है केवल यह है कि मुझे जिस दिर मुसल्मान जिहादी मारने आएंगे ना तो उन्हें पता चले कि वो किसी को मारने गए थे तो मेरी कहानी तो लगवाब सिवम पूरी हो चुकी है और मेरे बाब उर्जा देखो मैं अब क्यूकि अपनी जान बचाना भी अगर मुझे बहुत आथानी से मुसल्मानों ने मार दिया और जो मारने अभी कोई कसर तो है नहीं तो सिवम उसके बाद हिंदूों का होसला कितन मुझी से लड़ों और दिनेरी से लड़ता हूं हमारा जाओं मेरा इतना काम है तो सिवम मैं आप सभी से कहना चाहता हूं एक कार्य करना था मैं विश्वत धर्म संसद मैं रहू ना रहूं सारे नराइयों को मेरी ये इवेंट को सक्सक्रवानी चाहिए बहुत कम चांस है क मैं 15 दिसंबर से पहले 15 दिसंबर देखूंगा इसके चांस 0% के लगवग है जीरो के लगवग है लेकिन मैंने खूब मैं UTC दि बात कर रहा हूं गाली भी दे रहा हूं सारे носि दे आप सब जीवित रहो आपके बच्चे जीवित रहें आपकी बेटियां कि पूरे मान संबान के साथ अपना जीवन काहते हैं बाद देखो कि मैं गाली कूँ परिस्थितियों में दे रहा हूं कि इस तुम तुमधादे हमारी दोस्ति को कितने दिन हो गए तुमने कोई जूसरी बात सुनी है मेरे मुझसे कभी मतलब भी नहीं आप तो नीद में भी मैं आपके साथ जब वहां पे सोई थे हम बाहर गए थे आप तो नीद में भी जिहाद जिहाद बोलते है तो सिवह मेरा कहना के वर इतना है हिंदूों से कि विश्व धर्म संसद को एतिहासिक बनाओ मेरे कतल के बाद पूरी इसाइयत का ध्यान मेरे पर जाना है पूरी इसाइयत पूरी यहुदियत क्योंकि एक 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 यहुदी जो इसलामिक इसलाम के बारे में जानता है ना आज वो नर्सिंग अनंत को वाच कर रहा है मेरे से जुड़ो या मत जुड़ वह अलग बात है लेकिन जो विचार में दे रहा हूं, जो विचार में दे रहा हूं, मैं अपने सबी भाईयों से, बेटों से, हात जोड के निवेदन करना चाहता हूं, इस पे मनन करो, चिंतन करो, और अगर ये ठीक लगे है, तो इसे एक्टिबेट करो, इस पे लग जाओ स केवल संगर्स केवल संगर्स केवल संगर्स हमारे बच्चों को बचा सकता है केवल संगर्स हमारी बेटियों की बंडी लगने से बचा सकता है केवल संगर्स हमारे धर्म को बचा सकता है और संगर्स भी कितना महाबारत से भी कम से कम सो गुना बवा युद्ध हमारी प्रतिक् दर्टी की कोई भी ताकत उस युद्ध को टाल नहीं सकती और मैं ये चाहता हूँ कि नर्सिंग अनंद की हक्तिया के साथ ही वो युद्ध सुरू हो जाए लेकिन हर हिंदू को यहाँ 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 दिमाग में और यहाँ दिल में अपने बच्चे और अपनी बेटिया रखनी पड़ेंगी आत्म सम्मान रखना पड़ेगा आत्म गौरव रखना पड़ेगा नर्सिंग अनंद आते जाते रहते हैं नर्सिंग अनंद की कोई कीमत नहीं है लेकिन उस बेटी की कीमत है जिसे अपने खून से अपने सरीर से हम पैदा करते है उस बेटे की कीमत है जिसे हमारे घर की औरते नौ महीने अपने पेट में रखती है हमारे उन पूर वजों की कीमत है जिनों अपना खून पसीना बहाया लेकिन हमें हिंदू बनाए रखा उनके लिए लड़ो उनके लिए लड़ाई को यहां लओ और किसी भी ऐसे व्यक्ति पर आस्रित मत हो जो मुसल्मानों से दोस्ती करता है जो मुसल्मानों का हो गया वो तुमारा नहीं हो सकता चाहे तुम उसके कितने हो लो लेकिन जो एक बार मुसल्मानों का हो गया वो पिर किसी और का नहीं हो सकता वो किसी का नहीं हो सकता और अगर आज भी नहीं समझे तो कोई समझाने वाला फिर बार बार नहीं आएगा और अफ्तार तो युगों युगों में जर्म लेते हैं ऐसे ही एक अफ्तार का नाम है यती नर्सिगाना सरस्वधी भी महाराज अब दिन याद करते हैं जब 25 साल पहले आप सभा में जाया करते थे और एक माइक वाला होता था और एक बंदा दरी पे सुनने वाला और गोलने वाले आप तीन लोग होते थे मतलब वक्ता तो तीन श्रोधा एक और एक माइक वाला आपने जाए ना गुर्दे कि वह संगर साब के पीछे आपके पीछे अपको एक बात बताना चाहता हूं शिवों मोदी के लिए लड़ने वालों में हमसे बड़ा भारत में कोई नहीं है या तो मोदी के लिए हम लड़े या सोनिया गांधी से डॉक्टर सुप्रमनियम स्वामी लड़े जी या तो मौदी के लिए या सोनिया गांधी से लड़े सोमी और मोदी के लिए हम writings आज लोग पिड़े बताते हैं ना मैं थेला उप मी का विरोदी नहीं यह ऑई Так नाय हर देख सवाथ। है कि इसे कुzte कि और तुम्हारे दिया हुआ खाता हूं और तुम या तुम मुझे साधू मत मानो हिंदु वादी में मत मानो कुट्ता तो मान लो केवल इसलिए भाख रहाँ कि तुम खत्रे में हो और मैंने अपने जीवन के 23 साल ऑग व केवल हिंदो की भीक पर काटे हैं केवल हिंदो की फिपर बहुत बड़े बताब आपने इतने सरल वाक्यों में समझा दिया कि जो तल्खी है जो शब्द है वो इसलिए हैं क्योंकि मैं अपने लोगों पर खत्रा देख रहा हूं और मैं अपनी आखों के सामने अपने लोगों को मरते हुए नहीं देख सकता बावजुद इसके कि मैं जानता हूं मेरे कुछ शब्दों से नहीं देखना चाहता यह भी लोग बैठे हैं शायद वो सपोर्ट भी रोग लेंगे यह बटाइ डॉंट के और डाट थिंग मेरे लिए सबसे पहले मेरे लोगों की जिन्दगी है यह बांद आपने बिल्कुल यहां पर स्कुष्ट करी है अरे मरं दो आप तो बहुत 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 I mean सब को काफी लोगों को अरे मरे लोगों के लिए यहां पर बहुत